Love Infinite channel में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। Twin flame full moon energy forecast आज लेकर आई हूँ। सितंबर 9, 10 एंड 11 में किस तरह से रहने वाला है। 9 9 पोर्टल की एनर्जी मैंने आपको बता ही दी कि ट्विन फ्लेम जर्नी में किस तरह की रहने वाली है, क्या-क्या फीलिंग्स और क्या-क्या सिम्टम्स आपको बॉडीली हो सकते हैं। फुल मून में आपका स्ट्रॉन्गेस्ट इमोशंस जो हैं वो सरफेस पर आते हैं और ये वाला जो फुल मून है इसे कहेंगे हार्वेस्ट मून। और इमोशनल एंड फिजिकल बॉडी पर आपको इसका असर ज़रूर दिखाई देगा अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं तो भी, नहीं है तो भी। Twin flame life is challenged by the full moon और फुल मून आज है तो इस जर्नी में मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत होती है, सीक्रेट्स भी रिवील होते हैं, चाहे आपके हों या आपके ट्विन के। ट्रिगरिंग होती है और एक्सेप्टेंस एंड सरेंडर की स्टेज में आप आ ही जाते हैं और सेपरेशन के इस पेन को भी सहना पड़ता है। और यही सेपरेशन पीरियड में आपको अपने COSMIC GIFTS पता चलने लगता है। इस समय ट्विन फ्लेम्स का पावरफुल कनेक्शन का लेवल शिफ्ट होगा इस फुल मून के बाद से, और ये फुल मून आपके पुराने इमोशनल वुंड्स सामने लेकर आएगा। आप यूनिवर्स से क्यों के सवाल करेंगे कि क्यों मैं ही क्यों, मेरे साथ ही ऐसा क्यों, वगैरह वगैरह। और हो सकता है कि आप ड्रीम में प्रेगनेंसी के साइन देखें, nine nine nine, nine double one, double one nine, triple one, triple zero, इस तरह के नंबर्स या एंजल नंबर्स आपको दिखाई दें तो समझ लीजिए कि इसी सितंबर के मंथ से आपकी लाइफ में मेजर लाइफ चेंज है। पुराना साइकिल जो चल रहा था अभी तक, Karmic पैटर्न या आपका खुद का नेगेटिव पैटर्न, नेगेटिव थिंकिंग है ना, वो सब कुछ खत्म होने वाली है। क्योंकि इसी फुल मून के दौरान या जस्ट उसके बाद आपको गोल्डन एंड वाइट लाइट भी दिखाई देगी या दिखाई दे रही होगी। अक्सर आप मेडिटेशन के दौरान या मेडिटेशन नहीं भी करते हैं तो भी अगर आप शांत अकेले में आंखें बंद करके बैठते हैं तो आपको गोल्डन लाइट, कभी-कभी वाइट ब्राइट लाइट भी दिखाई देगी। Full moon energy divine feminine के लिए चैलेंजिंग हो सकती है, कुछ डिवाइन फेमिनाइन्स के लिए। बाकी जो बाकी काफ़ी कूल काम एनर्जी में है तो उनके लिए तो सब कुछ बहुत अच्छा है, बहुत बहुत अच्छा रहने वाला है। बाकी सबके लिए चैलेंजिंग हो सकता है क्योंकि आपकी एनर्जी भी काफ़ी कंफ्यूजिंग हो सकती है, क्योंकि यूनिवर्स आपसे कह रहे हैं कि अनकंडीशनल लव मेरी तरफ से हमेशा मिलता रहेगा, लेकिन क्या आप रियली अनकंडीशनल लव दे रहे हैं? पहले अपने अंदर उस अनकंडीशनल लव को जगाइए और फिर दुनिया को बांटने के लिए चलिए, या फिर अपने ट्विन फ्लेम के लिए रखिए।
Tarot astrology and consultation for any relationship अगर आप करवाना चाहते हैं तो contact me on this number. Thank you. Maybe आप कई तरह की सर्विसेज देना चाहें इस फुल मून के दौरान या इस फुल मून के जस्ट बाद, या इस दौरान आप कुछ प्लान कर रहे हो कि मुझे भी कुछ इस तरह की गाइडेंस सर्विसेज देनी चाहिए। परफेक्शन की ओर आप चलने, चल पड़ेंगे। जो भी कुछ अभी तक आपने प्लान किया है कि अब मुझे ये करना है, मतलब कि व्हाट टू डू लिस्ट आपके पास है, number one, number two, number three, इस तरह से ये आप परफेक्टली प्लान कर कर किस दिन क्या करना है और किस तरीके से करना है, ये सब कुछ आप करना शुरू कर देंगे। हीलिंग को भी आप प्रेफरेंस देंगे। हीलिंग हो सकता है आपने अपनी और अपने डीएम की करवा ली हो या कर ली हो, तो दूसरों की हीलिंग करने को आप प्रेफरेंस देंगे। अब आप हार्ट एंड इमोशंस को थोड़ा साइड करके इंटेलेक्ट एंड रीज़न को इम्पोर्टेंस देने लगेंगे कुछ टाइम के लिए। खुद से कनेक्शन आपका अच्छा रहेगा कुछ टाइम के लिए, इसलिए कहा क्योंकि नाइन नाइन पोर्टल शुरू हो चुका है जो कि नाइन डेज तक चलेगा और ये एनर्जी आपके जीवन में कुछ नया ज़रूर लेकर आएगी, क्योंकि सितंबर का मंथ हो गया और 2022 ईयर हो गया। ये आपकी लाइफ में ये पूरा साल ही आपके लिए हर पोर्टल, इवन नेक्स्ट जो आएगा ten ten, eleven eleven and twelve twelve portal और ट्वेंटी वन ट्वेल्व पोर्टल, ये आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं ट्विन फ्लेम जर्नी में यदि आप हैं तो। अगर आप स्पिरिचुअल भी हैं, ट्विन फ्लेम जर्नी के बारे में नहीं मालूम और ये वीडियो आपको दिख रहा है तो फिर समझ लीजिए इसमें यूनिवर्स आपसे ज़रूर कुछ कहना चाह रहे हैं। Self love and self respect के बारे में आप सोचने लग चुके होंगे। एक्चुअली अपने आप को खुद से टाइम देना ये आपने सीख लिया है, दूसरों को नो कहना सीख लिया है और पीपल प्लीजिंग छोड़ दी है। आपने अपने लिए, खुद के लिए अच्छा बनना शुरू कर दिया है। डीएम की एनर्जी किस तरह की रहने वाली है आप यही जानना चाहेंगे फुल मून के बाद से। तो आपके डिवाइन मस्कुलाइन, चाहे वो डिवाइन एनर्जी में है या डिस्टॉर्टेड एनर्जी में है या बैलेंस होने की स्थिति में आ रहे हैं, अवेकनिंग शुरू हो चुकी है, तो इस एनर्जी में रहने के बाद आपके जो, अगर आपकी एनर्जी बहुत ही हाईएस्ट सेल्फ में है तो डीएम की एनर्जी आपकी फुल मून के बाद काफ़ी हेल्पफुल एंड सपोर्टिव दिखाई देगी। कुछ डिवाइन फेमिनाइंस के लिए ऐसा हो सकता है सिनेरियो कि वो काफ़ी तड़प रही हैं, रो रही हैं और उनका जो डिवाइन मस्कुलाइन है वो बाहर कहीं और एंगेज है। ये बात तो डिपेंड करता है आप दोनों की एनर्जी पर। Mother Gaia and moon energy आपसे दूसरों की हेल्प भी इस फुल मून के बाद से कराएगी, बट फिर भी आप इंटेलिजेंट लेवल को ज़्यादा, यानी कि बुद्धि को बहुत ज़्यादा ध्यान देंगे कि मुझे बुद्धि से काम लेना है, हर समय दिल से काम नहीं लेना, क्योंकि आपने धोखे इस जीवन में भी बहुत खा रखे हैं। आप खुद को रिमाइंड करवाया करवा लेंगे कि there are always two sides of every story, तो कुछ भी गलत नहीं है, कुछ भी सही नहीं है। ब्लेम एंड जजमेंट से आप दूर हो जाएँगे कि ये ऐसा होता है, ये वैसा होता है, बिकॉज यूनिवर्स में कुछ भी राइट एंड रॉन्ग नहीं है। नेक्स्ट नाइन डेज, क्योंकि नाइन नाइन पोर्टल के बाद फुल मून एनर्जी भी अफेक्ट करेगी, तो नेक्स्ट नाइन डेज में कम्युनिकेशन के चांसेस भी हैं, जो अगर आप सेपरेशन या नो कांटेक्ट की स्टेज पर हैं तो मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो सकती है और मिसकम्युनिकेशन एंड जनरल कंफ्यूजन आपको आपके बारे में, ट्विन फ्लेम के बारे में, ट्विन फ्लेम जर्नी के बारे में हो सकते हैं। बट इन्हीं दिनों में ये सब कंफ्यूजन दूर भी होगा। ये full moon energy twin flame में फ्रस्ट्रेटिंग टाइम को भी ला सकती है, क्योंकि इस जर्नी में पहले ही बहुत कुछ प्रैक्टिकली आपके साथ हो चुका है, जिसमें बदनामी या ब्लेम्स आपको फेस करने पड़े होंगे, चाहे अपने घर वालों से, ससुराल से अगर आप मैरिड हैं तो, या फिर डीएम से ही। इसीलिए आपके जानने वाले आपको मिसअंडरस्टैंड करेंगे और आपसे बात करना भी बंद कर सकते हैं, क्योंकि सब आपको गलत नज़रिए से देखने लग सकते हैं। लेकिन मैं ये एनर्जी कलेक्टिव एनर्जी के बारे में कह रही हूँ, सभी के लिए नहीं कह रही हूँ। किसी किसी के साथ इस तरह की एनर्जी काम कर रही होगी, लेकिन ऐसे टाइम को आप वाइजली हैंडल करते हैं तो आप फ़ायदे में रहेंगे। इनडिसाइसिवनेस से आप ओपन हार्टेड होते चले जाएँगे और आप ज़्यादातर हार्ट चक्र एंड थ्रोट चक्र पर काम करेंगे, नोइंगली या अननोइंगली। बहुत से ट्विन फ्लेम्स सफ़र कर रहे होंगे इस दौरान, क्योंकि they are unaware that they are actually reaching to collective karma and struggles. Collective karmas and struggles ही तो हैं जो कि हमें मुसीबत बनकर झेलने पड़ते हैं। डिस्टर्बिंग ड्रीम्स भी आपको इस टाइम पीरियड में देखने को मिल सकता है, बट इस तरह से अगर होता है आपके साथ, so don't worry, be aware that you might simply be reacting to the collective purge. जो यूनिवर्स में ट्विन फ्लेम सोल पर्जिंग चल रही है, तो उसी का ही एक तरह से आपको रिएक्शन होगा इस डिस्टर्बिंग ड्रीम्स के थ्रू। हो सकता है आप ग्रीन एंड ब्लू कलर और या उसके शेड्स को ज़्यादा ही अट्रैक्ट करेंगे। आपको खाने में भी इसी तरह की चीज़ें पसंद आएंगी जो ग्रीन और ये ब्लू कलर में हो। खाने में ग्रीन चिली अचानक आपको पसंद आने लग सकती है, जो कि आपके डीएम को ज़्यादा पसंद होगी। ब्लैक ग्रेप्स भी आप पसंद करेंगे, हो सकता है आपको ये पहले पसंद ना हो।
सितंबर 11 से ये सभी तरह के नेगेटिव एस्पेक्ट्स जो कि आपको मैंने अभी बताए कि मिसकम्युनिकेशन, मिसअंडरस्टैंडिंग, लोगों के ब्लेम्स, बात ना करना और इसी तरह के कर्मास रिपे करने वाली बात जो बताई, वो सभी नेगेटिव कर्मास फीलिंग गुड वाली फीलिंग के साथ ख़त्म होंगे। आपको लगेगा कि अरे वाह, सब कुछ अच्छा ही तो है। ये होगा फुल मून के बाद। लाइफ लेकिन सडनली चेंज नहीं होगी, बट आपका mood and perspective definitely सितंबर 11 से चेंज होने वाला है। तो ध्यान रखिएगा इस फुल मून एनर्जी में, क्योंकि लाइफ डेफिनेटली आपकी चेंज होने वाली है। ट्विन फ्लेम जर्नी में आप हैं, डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी में हैं या डिवाइन मस्कुलाइन एनर्जी में है, या अभी आपकी थोड़ी बहुत डिस्टॉर्टेड एनर्जी है, तो भी आप डे बाय डे प्रोग्रेस ज़रूर करेंगे। बाकी डिवाइन की इच्छा के अनुसार या डिवाइन मिरेकल के अकॉर्डिंग आपके साथ जो होना है वो होकर ही रहेगा। Thank you so much and all the best. ध्यान रखें अपना, और बहुत लोगों का रीयूनियन की तरफ भी रुझान है और ध्यान है। जो लोग अपने ऊपर पूरी तरीके से जो divine feminines 100% faith and belief के साथ आप काम कर रही हैं और इनर वर्क पर ध्यान दे रही हैं, वही जीतेंगे ज़रूर। Thank you so much, all the best. हमेशा खुश रहें।